नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Smartstock Traders मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं common mistakes done by ETF trader। ठीक है, ये मिस्टेक्स कहीं ना कहीं आप भी करते होंगे और इसको सुनकर आपको हो सकता है कि हंसी भी आए कि ये मिस्टेक्स लगभग लगभग हर ETF ट्रेडर करता है। स्पेशली वो आदमी जो नया नया ट्रेडिंग करने आया है, जिसने ETF के बारे में पहली बार सुना है, वो ज़रूर इस गलती को दोहराएगा। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आएगी। एक बार मेरे चैनल को जो लोग नए जुड़े हैं सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। ETF के बारे में हम जानकारी देते रहते हैं अपने चैनल पे, जिससे कि आपको बड़े से बड़ा प्रॉफिट हो सकता है, लॉस कभी नहीं होगा अगर आप स्ट्रेटेजी फॉलो करते हैं। और एक छोटा सा ETF का कोर्स है, six two zero one five one four eight two zero number पे आप व्हाट्सअप करके इंक्वायरी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं बिना समय गवाए हुए, common mistakes done by ETF trader। ठीक है, तो क्या-क्या मिस्टेक्स होते हैं एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। इसमें से कुछ ना कुछ मिस्टेक्स आप ज़रूर करते होंगे। सबसे पहला mistake, ETF can never give loss. ठीक है, जिस आदमी ने पहली बार ETF का नाम सुना है उसको लगता है कि ETF कभी लॉस दे ही नहीं सकता है। ETF can never give loss. ठीक है, तो इसीलिए जो है बिग लॉट्स, बड़े-बड़े लोग लॉट, लॉट जो है वो उठाता है आदमी और सोचता है कि तीन चार दिनों में तीन चार का परसेंट का तो प्रॉफिट यूं ही आ जाएगा और प्रॉफिट आएगा तो बस मैं बुक कर लूँगा, दो लाख का ले लेता हूँ, छः हज़ार रुपये परसों मैं कमा लूँगा। ठीक है, Nifty दो परसेंट गिर गया है, क्यों ना बड़ा लॉट उठा लिया जाए। वो सोचते हैं बाकी सब लोग मूर्ख हैं जो कि स्ट्रेटेजी को फॉलो कर रहे हैं। जो नया आदमी आता है वो ऐसा सोचता है कि अरे ये तो बड़ा आसान है, इसमें तो कभी लॉस हो ही नहीं सकता, Nifty तो हमेशा ऊपर जाएगी, तो क्यों ना बड़ा लॉट उठा लिया जाए। ठीक है, चार लाख पाँच लाख जो भी अकाउंट में पैसा है उससे वो लोग बड़ा लॉट उठा करके इंतजार करते हैं कि अब Nifty ऊपर जाएगा और दो परसेंट का उनको प्रॉफिट देगा। ठीक है, लेकिन ये चाल कभी-कभी उल्टी भी पड़ जाती है। ठीक है फ्रेंड्स, दूसरा मिस्टेक क्या करते हैं, दूसरा मिस्टेक ये है कि बार-बार अपना प्रोफाइल पोर्टफोलियो को चेक करते हैं। ठीक है, प्रोफाइल को चेक करते हैं, पोर्टफोलियो को चेक करते हैं। ठीक है, अरे यार ये तो अभी भी लाल में है, ठीक है, थोड़ा सा और ख़रीद लेता हूँ। ठीक है, थोड़ा सा और ख़रीद लेता हूँ, एवरेज रेट पे आ जाएगा, बस ग्रीन हो जाएगा, थोड़ा और ख़रीद लेता हूँ, थोड़ा सा और ख़रीद लेता हूँ। कुछ कुछ लोग तो हैं जो एक एक घंटे पे ख़रीदारी करते हैं। ठीक है, और ये सत्य है, जो लोग शुरू शुरू में आते हैं ETF में वो वैसे ही गलती करते हैं कि हर एक घंटे में कुछ कुछ खरीदते हैं कि अब, अब ग्रीन आ जाएगा, अब ग्रीन आ जाएगा। ठीक है, तो ऐसा नहीं करना चाहिए, ये भी एक मिस्टेक है।
उसके बाद देखते हैं, कुछ ना कुछ मिस्टेक्स आपसे ज़रूर मिलती होगी इसमें, जितना भी मैंने कवर करने का प्रयास किया है। एक ही ETF में सारा पैसा लगाना, ठीक है। कुछ लोग क्या करते हैं, सारा पैसा उठाया bankbees में डाल दिया, मान लीजिए bankbees परफॉर्म नहीं कर रही है, ठीक है, एक सेक्टर में सारा पैसा डाल देते हैं और वो कुछ दिनों तक परफॉर्म नहीं करता तो फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं। माना कि bankbees मल्टी बैगर है, Nifty मल्टी बैगर है, लेकिन कभी-कभी गोल्ड चल जाता है, कभी सीपीएसई चल जाता है, कभी नैस्डैक चल जाता है, ठीक है, कभी मैफेंग चल जाता है, कभी सिल्वर बीज चल जाता है। ये लोग क्या करते हैं कि सारा एक में डाल दिया और इंतज़ार करते हैं, इंतज़ार करते करते करते, और इंतज़ार जो है जिसको पेशेंस कहते हैं, बहुत मुश्किल से लोगों में आता है। फ्रस्ट्रेट होते हैं, लास्ट में बेच देते हैं, लॉस बुक करके बाहर आ जाते हैं, ठीक है। अगला देखते हैं, अरे यार ये स्ट्रेटजी काम ही नहीं कर रही है, ठीक है। एक स्ट्रेटजी को पकड़ते हैं, स्टार्ट करते हैं, कुछ दिन करते हैं, एक हफ्ते में मान लीजिए महीने वाली स्ट्रेटजी है, एक हफ्ते किया, दस दिन किया, पंद्रह दिन किया, अरे यार लगता है कि स्ट्रेटजी बदलनी पड़ेगी, ठीक है, ये स्ट्रेटजी काम नहीं कर रही है बॉस, इससे प्रॉफिट आ नहीं रहा है, और वो स्ट्रेटजी चेंज करते हैं अपना लॉस बुक करके, ठीक है। फिर अरे ये मार्केट अचानक क्रैश कैसे हो गया, ठीक है, कोई प्रिपरेशन नहीं करके रखते हैं कि मार्केट क्रैश भी हो सकता है, Nifty 15-20 परसेंट तक तो क्रैश हो ही सकता है, ठीक है, डिप मार सकता है, तो उसकी कोई प्रिपरेशन नहीं रहती इन लोगों के पास में। अचानक Nifty गिर जाता है, इनका पैसा लाल हो जाता है, उसके बाद Nifty तो एकदम से बढ़ेगा नहीं, जब गिरता गिरता है तो टाइम लेता है, बढ़ेगा, मल्टी बैगर है, महीना भर, पंद्रह दिन, दो महीना भी लग सकता है, लेकिन इसकी कोई प्रिपरेशन नहीं होती है, ये भी एक मिस्टेक है, ठीक है। अगला देखते हैं, क्यों ना ये ETF वाली इस क्यों ना ये ETF वाली स्ट्रेटजी शेयर में लगाएं, ठीक है। अरे ये ETF मूव नहीं कर रहा है बॉस, ठीक है, यही वाली स्ट्रेटजी उठा के क्यों ना हम लोग शेयर में लगा देते हैं, ठीक है। लगता है ये शेयर, फिर शेयर में जब लगाते हैं तो सब दाव उल्टा पड़ जाता है शेयर में, वो शेयर डूब रहा होता है, उसको एवरेज करने चल जाते हैं, ठीक है। डूबने वाली कंपनी को, कोई भी कंपनी कभी भी डूब सकती है, इतना याद रखने याद रखिएगा। A company is never big to fall, ठीक है, न, कोई भी कंपनी ऐसी नहीं है कि टू बिग टू फॉल है, कभी भी कंपनी कोई डूब सकती है। ETF की स्ट्रेटेजी लगा देते हैं, फिर सोचते हैं कि ओहो ये ठीक नहीं लगी लगता है, दूसरे में काम करेगी, ठीक है। मान लीजिए H D F C bank पे लगाया, उसके बाद बोलेंगे कि अरे यार ये ठीक नहीं है, टी सी एस या इन्फोसिस पे लगाते हैं, इस पे काम करेगी। अरे यार ये रिलायंस पे काम करेगी ये स्ट्रेटजी, C D S L monopoly है, ठीक है। ओहो पेडीलाइट तो हम लोग भूल ही गए, वो भी मोनोपोली है, उस पर काम करेगी ये स्ट्रेटजी। इस तरीके से गलतियां करते हैं। उसके बाद अगली गलती देखते हैं, अरे यार ये ETF तो मूव ही नहीं करता है, बहुत स्लो है, ठीक है, इससे अच्छा तो शेयर रहेगा, क्यों ना शेयर की तरफ चला जाए, ठीक है। शेयर में पैसा डालते हैं ETF से निकाल करके कि चलो शेयर की तरफ चला जाए, ETF मूव नहीं कर रहा है। और जैसे ही पैसा निकालते हैं ऐसे ही ETF मूव हो जाता है, 2-3% का प्रॉफिट दे देता है और वो लोग लॉस में बुक करके बाहर आ चुके होते हैं। फिर होता है कि चलो 10,000 का ही तो लॉस है, इस बार लॉस बुक कर लेता हूँ, नई स्ट्रेटजी और फिर से नई शुरुआत करेंगे, ठीक है, नई स्ट्रेटजी और फिर से नई शुरुआत करेंगे, और वो नई शुरुआत कभी नहीं आती है। हर स्ट्रेटजी में ये लोग ऐसा ही करते हैं, थोड़ा सा लॉस बुक कर लेते हैं और सोचते हैं कि अब मैं नई स्ट्रेटजी शुरुआत करता हूँ और इस बार तो लॉस बुक करना ही नहीं है, ठीक है, एकदम इसी को लाइफ टाइम फॉलो करना है, लेकिन फिर अपने डिसिप्लिन को वो तोड़ देते हैं और ये भी एक मिस्टेक है। फिर यूट्यूब पे रात में 11, 12, 1 बजे के आसपास रात को यूट्यूब वाली स्ट्रेटजी बड़ी अच्छी लगी यार, ठीक है, पहले क्यों नहीं मिली। ओहो सुबह मार्केट कब खुलेगा, एक बार मार्केट खुल जाए, जितना पैसा है सारा समेट करके लॉस बुक करके पैसा एक तरफ रख लूँगा और यही स्ट्रेटजी अब मैं करूँगा। काश ये स्ट्रेटजी मुझे पहले मिल गई होती, ठीक है, अब तो पक्का मेरे पास पैसा आने ही वाला है। अगला देखते हैं, ओहो अब समझ में आया, मेरे पास पैसे कम है, ठीक है, एक काम करता हूँ, कहीं से उधार लेकर बड़ा पैसा डालता हूँ मार्केट में, ठीक है, रिस्क है तो इश्क है, मूवी देखी थी आपने, मतलब बड़ा पैसा मतलब बड़ा प्रॉफिट, ठीक है, बड़ा प्रॉफिट आएगा तो बड़ा मज़ा आएगा, ठीक है, तब लोगों को दिखाऊंगा कि मैं क्या चीज़ हूँ, ठीक है, ये भी एक गलती है। अगली गलती देखते हैं, जैसे ही आपने पड़ोसी और गर्लफ्रेंड को बताया कि मैं sharemarket में क्या क-, काम करने वाला हूँ या कर रहा हूँ, ठीक है, तो उनको दिखाना भी तो है कि आपने काम करके क्या किया, ठीक है, पड़ोसी को दिखाना है, गर्लफ्रेंड को दिखाना है, दुश्मनों को दिखाना है, ठीक है, कि sharemarket की पावर क्या है। लेकिन ये ETF तो हिलने का नाम ही नहीं लेता है, है ना, ETF हिलेगा तब तो मैं पावर दिखाऊंगा, तो ETF हिल ही नहीं रहा तो मैं क्या पावर कहाँ से दिखाऊं, ठीक है। तो एक काम करता हूँ, इसको मैं फिर से नई स्ट्रेटजी ढूंढता हूँ या मैं शेयर की तरफ जान, जाता हूँ, तभी बात बनेगी। अगला देखते हैं, ठीक है। अरे यार पंद्रह मिनट में मेरा आज का सारा काम हो गया। ETF ट्रेडिंग तो कोई चीज़ ही नहीं है। पंद्रह मिनट में मैंने स्ट्रेटजी का सारा काम कर लिया। अब दिन भर क्या करता हूँ, अच्छा चेक करता हूँ मेरे अकाउंट में जो है अभी एक लाख रुपया है एक्स्ट्रा, ठीक है, क्यों ना एक Intraday मार दूँ, ठीक है। Intraday मार के मैं दो हज़ार का प्रॉफिट ही बुक कर लूँ, तो यहाँ से मेरी एक्स्ट्रा कमाई शुरू होगी ना, दो हज़ार रुपये करके। ऐसे करके पच्चीस दिनों में मैं पचास हज़ार कमा लूँगा। पता लगा कि यहाँ पे लॉस हो गया, ठीक है। धीरे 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 पैसा आपका ख़त्म हो रहा है। तो अगर इसमें से कोई मिस्टेक आप करते हैं तो कृपया मिस्टेक्स को ना करें, कोई एक स्ट्रेटजी को आप फॉलो करें, ठीक है। इतनी सारी स्ट्रेटजीज मैंने डाली हुई हैं अपने यूट्यूब चैनल पे, या कोई और भी बहुत अच्छे अच्छे, मेरे से भी अच्छे अच्छे बड़े बड़े यूट्यूब के चैनल्स हैं, ठीक है। वहाँ जाके कोई एक स्ट्रेटजी फॉलो कीजिए और उसी में ट्रेड कीजिए। मैं आशा करता हूँ कि इस वीडियो से आपको ज़रूर कुछ सीखने को मिला होगा। अगर मिला है तो थम्स अप ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा friends. Thank you very much. आपका दिन शुभ हो। मिलते हैं अगले किसी नॉलेजफुल वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you and take care friends.